हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका RIMC की मैथ्स की कॉन्सेप्ट सीरीज़ में डे फाइव में। आज डे फाइव में हम लोग डेसिमल्स और फ्रैक्शन के बीच का रिलेशन देखेंगे, कैसे खासकर जो हमारे रिपीटेड डेसिमल्स होते हैं हम उसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो आज बेसिकली जो हमारे रिपीटेड या जो रिपीटिंग डेसिमल्स हैं उनको फ्रैक्शंस में कैसे चेंज करेंगे, ये भी बेसिकली RIMC में बच्चों से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। रिपीटिंग डेसिमल्स का मतलब है जैसे zero point one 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 one, इसको अगर एग्जैक्टली फ्रैक्शन में लिखें तो क्या आएगी वैल्यू, क्या अप्रोच रहती है, आइए उसी को देख लेते हैं। वैसे तो directly there is a concept which says that you have to write the repeated figure only once. जो भी रिपीटेड फिगर है उसको एक बार लिखो in the numerator and write as many nines in the denominator as as is the number of repeated digits. तो एक ही रिपीट कर रहा है सेवन, तो ये हो जाएगा सेवन अपॉन नाइन, ठीक है। और अगर मैं आपको एक और एग्जांपल दूं यहाँ पर, सपोज ये क्या क्या करेगा, आपको जो रिपीट है उसको लिखो आप 25, और कितने रिपीट हो रहे हैं, देखिए दो डिजिट्स रिपीट हो रहे हैं 25 25, तो ये हो जाएगा अपॉन 99। ये तो एक डायरेक्ट तरीका है, ये डायरेक्ट तरीका भी आप याद रख सकते हैं, लेकिन RIMC में आपसे डायरेक्टली तो पूछता नहीं है, सब्जेक्टिव वे में कैसे करेंगे आइए देखते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, क्योंकि सिंगल डिजिट रिपीट हो रहा है तो आप इसे क्या करेंगे, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, ओके, टेन से मतलब सिंगल जीरो हो जिसमें वन के बाद सिंगल जीरो is ten only, तो दोनों साइड टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा ten x is equal to, इसको टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा सेवन पॉइंट सेवन सेवन। अच्छा एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर इसको x is equal to zero point seven का बार भी आ सकता है लिखा हुआ, ठीक है, बार जो रिपीटेड आपके डेसिमल्स होते हैं उनको ऊपर इसी तरीके से बार लगाया जाता है। तो अगर ये मेरी इक्वेशन नंबर वन है और ये इक्वेशन नंबर टू है, अगर अगर मैं टू माइनस वन करूंगा तो I will get nine x is equal to seven point seven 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 minus zero point seven seven, ये पॉइंट वाला हिस्सा कट जाएगा और nine x is equal to seven आएगा और एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी सेवन अपॉन नाइन, ठीक है। तो इसी तरीके से सेवन अपॉन नाइन हमारा डायरेक्टली आंसर आया था, तो एग्जाम में ये अप्रोच रखेंगे आप। सिमिलरली, सिमिलरली अब क्योंकि यहाँ पर दो डिजिट्स आपके रिपीट हो रही है, ठीक है, टू डिजिट्स, तो आप इसे किससे करेंगे जिसमें दो जीरोस होंगे, मतलब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो it's going to be hundred x is equal to twenty five point, आपने क्या करे, कर, करा इस इक्वेशन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, twenty five point two five two five two five two five and so on चलता रहेगा। सब्ट्रैक्ट करोगे तो ninety nine x is equal to it's going to be twenty five और एक्स की वैल्यू आ जाएगी twenty five upon ninety nine, okay. तो एक छोटा सा सिंपल सा कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाया कि कैसे आप रिपीटेड डेसिमल्स को फ्रैक्शंस में चेंज करेंगे। डायरेक्टली भी कर सकते हैं। डायरेक्टली क्या करने का तरीका है, जो डिजिट्स आपके रिपीट हो रही है उनको आप एज इट इज न्यूमरेटर में लिख लीजिए और जो नंबर ऑफ डिजिट्स रिपीट हो रही है उतने नाइन आपके डिनोमिनेटर में आ जाएंगे। जैसे दो डिजिट्स रिपीट हो रही थी तो दो नाइन डिनोमिनेटर में आ गए। अगर एक होगी तो जैसे 0.77 में सिंगल डिजिट रिपीट हो रही है तो एक नाइन आ जाएगा डिनोमिनेटर में। तो आई होप कि आपको आज का वीडियो इन्फॉर्मेशन लगा होगा। इसी तरीके से कौन सा वीडियोस देने के, देखने के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। That's all for today, bye bye, see you soon, all the best, जय हिंद।